Friends, welcome back to our YouTube channel. आज मैं आपको बताने वाला हूं जो आपका यहाँ पे CLC Round को जो Merit List कल की डेट में जारी हुआ है, तो आप अपना नाम कैसे चेक करेंगे, अपना आपके लिस्ट में नाम आया है कि नहीं आया है, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको ई प्रवेश की जो है वेबसाइट यहाँ पे सर्च कर लेनी है। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे जो वेबसाइट भी यहाँ पे शो कर रहा हूँ, ई प्रवेश mp ऑनलाइन करके। इसके बाद में आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। जैसे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा तो यहाँ पे आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा ऑनलाइन एडमिशन मध्य प्रदेश। इसके बाद में आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, तो आपको नीचे की ओर आना है, नीचे की ओर आना है। मैं फ़िलहाल मैं यहाँ आपको B A B com B S C वालों को बता रहा हूँ, यू जी वालों का, और यहाँ पी जी वालों का यदि आप M A M com M S C वाले हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे नीचे। मैं फ़िलहाल मैं यहाँ पे B A B com B S C वालों को बताऊँगा। तो मैं जैसे यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट पे क्लिक करूँगा तो कुछ इस प्रकार का इंस्ट्रक्शन खुल के आएगा आपके सामने, आप देख सकते हैं इंस्ट्रक्शन। तो आपको यहाँ पे टिक करना होगा, यहाँ पे टिक करेंगे आप। यहाँ पे टिक करने के बाद यहाँ पे I agree करना होगा। I agree जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ऑनलाइन अलॉटमेंट एक्सेप्टेंस, कॉलेज द्वारा अलॉटमेंट एक्टिव करने के उपरांत ही अलॉटमेंट एक्सेप्टेंस करें। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। आप देख सकते हैं जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके बाद में आपसे कुछ डिटेल मांगी जाएगी, नीचे स्क्रॉल करके आना है। मैं फ़िलहाल मैं आपको मोबाइल से बता रहा हूँ, आप अपने लैपटॉप मोबाइल से किसी भी चीज़ से आप चेक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको डालना होगा आवेदन क्रमांक, एप्लीकेशन आईडी यहाँ पे। तो मैं आपको बता दूं एप्लीकेशन आईडी आपकी कहाँ पे होती है, चॉइस फिलिंग पे। आपको मैं चॉइस फिलिंग की रिसिप्ट भी दिखा देता हूँ कहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर रहेगा। आप देख सकते हैं मैंने ये चॉइस फिलिंग की जो रिसिप्ट खोली है कुछ इस प्रकार की आपकी यहाँ पे चॉइस लॉक्ड यहाँ पे लिखा रहता है। ये रिसिप्ट में जो आपका यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर रहता है, आप देख सकते हैं ऊपर की ओर यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर रहता है यहाँ पे। तो ये वाले एप्लीकेशन नंबर को आपको डालना होगा। बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं और आपको डेट ऑफ बर्थ डालना होगा और आपका जो रहता है पास, और यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालेंगे। तो फ़िलहाल में मैंने कॉपी किया रखा है तो यहाँ मैं पेस्ट कर देता हूँ। मैंने पेस्ट कर दिया, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे आपको जो है डेट ऑफ बर्थ डालनी है, तो यहाँ पे मैं डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद में आपको नीचे आना होगा, यहाँ पे ऑनलाइन पासवर्ड। तो ऑनलाइन पासवर्ड जो भी आपका बना होगा तो वो पासवर्ड डाल सकते हैं आप यहाँ पे। तो मैं फ़िलहाल मैं पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने एप्लीकेशन नंबर भी डाल दिया है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भी डाल दिया और यहाँ पे जो है पासवर्ड, एडमिशन पासवर्ड जो आपके रजिस्ट्रेशन के समय बनाया जाता है वो पासवर्ड भी यहाँ डाल दिया है। और यदि आपको पासवर्ड नहीं पता है तो आप सिंपली यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे लिखा होगा फॉरगेट your password, यहाँ पे नीचे आ जाना। आप जैसे ही आपको फॉरगेट your password पे क्लिक करेंगे तो आपका जो है एप्लीकेशन नंबर मांगेगा और मोबाइल नंबर मांगेगा और आपके जो जो पासवर्ड बना है आपके मोबाइल में एसएमएस के द्वारा आ जाएगा। अब यहाँ पे व्यू डिटेल करेंगे, जैसे व्यू डिटेल करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं तो इनका यू आर ऑलरेडी एडमिटेड बता रहा है, मतलब जो है इनका नाम आ चुका था और मैंने इनका जो है फीस फीस भी सबमिट कर दी है। तो इनका जो है अलॉटमेंट लेटर यहाँ पे शो नहीं कर रहा। मैंने अलॉटमेंट लेटर पहले ही डाउनलोड कर लिया इनका और मैंने फ़ीस सबमिट कर दी है। और यदि आपने यदि आपकी फ़ीस सबमिट नहीं हुई है, यदि आपने फ़ीस सबमिट नहीं की है तो आपका यहाँ पे एलॉटमेंट लेटर दिखेगा। यदि आपका नाम आया रहेगा तो यहाँ पे अलॉटमेंट दिख जाएगा और आप आसानी से वहाँ पे ओटीपी द्वारा सत्यापन करके जो अलॉटमेंट को प्रिंट कर सकते हैं। तो आपको यदि और कोई कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और यदि आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तब तक के लिए bye bye, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।